Very good morning friends and welcome to StudyGram portal. आज की इस वीडियो में हम लोग 19 जनवरी 2022 के जितने भी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स हो सकते हैं उनको हम लोग वन लाइनर के रूप में देखेंगे और इसको रिवाइज भी करेंगे। तो पहला वन लाइनर करंट अफेयर्स है कि आईआईटी मद्रास के रिसर्चर्स ने ओरिगामी मेटा मटेरियल नाम की एक सामग्री को विकसित कर दिया है और रूस और यूक्रेन के बीच काफ़ी तनाव था और इसी तनाव के बीच एक बाबुस्का बटालियन वहाँ की काफ़ी चर्चा में रही थी। और हेलसिंकी विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं ने एक ऐसा अणु विकसित कर दिया है जो कि कोरोना वायरस के स्पाइक प्रोटीन को निष्क्रिय कर सकता है। और अगला वन लाइनर है, नेपाल के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश चोलेंद्र शमशेर राणा जी हैं और प्लास्टिक वेस्ट न्यूट्रल वाली पहली भारतीय कंपनी जो बन गई है वह है डाबर इंडिया। महाराष्ट्र सरकार ने कैंसर की रोकथाम के लिए एक योजना की शुरुआत की है, उसका नाम है होप एक्सप्रेस। और भारतीय नौसेना ने अपने युद्धपोत आईएनएस विशाखापत्तनम से समुद्र में ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। और कर्नाटक सरकार ने कर्नाटक के शैक्षणिक संस्थानों के भीतर कर्नाटक के शैक्षणिक संस्थानों के भीतर किसी भी तरह के धार्मिक पोशाक को प्रतिबंधित करने के लिए एक सर्कुलर जारी कर दिया है। और अगला वाला लाइनर है, एशिया की सबसे बड़ा आदिवासी त्यौहार जो मेदाराम यात्रा है, यह 16 फरवरी से लेकर 19 फरवरी तक तेलंगाना में मनाया जा रहा है। और महाराष्ट्र से एक न्यूज है कि महाराष्ट्र में नवी मुंबई को मुख्य भूमि की मुंबई से जोड़ने वाली भारत की पहली जल टैक्सी सेवा का उद्घाटन कर दिया गया है। और सुप्रीम कोर्ट ने हरियाणा के निवासियों के लिए प्राइवेट सेक्टर की नौकरियों में 75% कोटा पर जो वहां की हाई कोर्ट यानी पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट ने रोक लगाया था, उस पर सुप्रीम कोर्ट ने रोक लगा दिया है। और कर्नाटक उच्च न्यायालय ने ऑनलाइन गेमिंग पर राज्य सरकार के प्रतिबंध को रद्द कर दिया है। और नेपाल ऐसा पहला देश बन गया है जो कि नकद लेन देन के डिजिटलाइजेशन के लिए भारत के यूपीआई यानी यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस को उपयोग करेगा। और इंडोनेशिया की जी ट्वेंटी अध्यक्षता अध्यक्षता के तहत जी ट्वेंटी वित्त मंत्रियों और सेंट्रल बैंक के गवर्नर्स की पहली बैठक आयोजित की गई है। जैसा कि विदित है कि इंडोनेशिया इस वर्ष जी ट्वेंटी देशों की बैठक की अध्यक्षता कर रहा है। तो ये हैं आज के important one liner current affairs. धन्यवाद।